हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स बच्चों पूछ रहे थे कि Mock Test Paper जो इंस्टीट्यूट के आ रहे हैं सर, उन्हें कैसे सॉल्व करना है, उनकी स्ट्रेटेजी बता दीजिए। ऑफ कोर्स हम लोग भी सॉल्व करवाएंगे, बट ये नॉर्मली आपकी खुद की प्रैक्टिस के लिए होते हैं ताकि आप पता कर सके कि आप कहां पर स्टैंड करते हैं किसी भी पेपर में। तो अगर मैं Mock Test Paper की बात करता हूं, लॉ की स्पेसिफिकली, कि लॉ का आपको कैसे आंसर करना है, तो मेरे बच्चों देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, Mock Test डायरेक्टली सॉल्व नहीं करना होता, पहले आपको उस सब्जेक्ट का रिवीजन कंप्लीट करना होता, because एक बार अगर आपने सब्जेक्ट रिवाइज कर लिया है then you are eligible to solve that mock test paper. ठीक है, अब आपने रिवीजन कर लिया, रिवीजन करने के बाद जब Mock Test Paper सॉल्व करेंगे ना, मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखता हूं बिना टाइमर लगाए सॉल्व करते हैं, आधा आज करेंगे आधा कल करेंगे, कोई फायदा नहीं है इसका। आपको टाइमर लगाकर, जैसे कि आप एग्जाम रूम में बैठे हुए हैं, एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं, उस तरह से देना है। यानी 15 मिनट आपको खुद को पहले रीडिंग टाइम देना है और फिर 3 घंटे का सॉल्विंग टाइम देना है। इससे आपको पता चलेगा कि एग्जाम में वहां पर कितना प्रेशर होता है स्पीड मेंटेन करने का, क्या आपकी राइटिंग स्पीड उतनी है या नहीं है जितनी एग्जाम देने के लिए रिक्वायर्ड है। क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर फाइनल एग्जाम जब आप आईसीएआई का एग्जाम देने जाते हैं तो वहां पर आपको सरप्राइज मिलता है कि पेपर तो आपको आता था लेकिन आप बीसीआर ही करते रह गए भैया डेढ़ डेढ़ घंटा, लॉ ही ढाई घंटा करते रह गए, जिसकी वजह से आपका बहुत सारा पेपर एग्जाम में छूट गया। और ये ना हो इसीलिए आप आज ही खुद को टेस्ट कर रहे हैं कि मैं कहां पर स्टैंड करता हूं। यहां पर दो केसेस होंगे, या तो आप जितना पेपर आपको आता होगा आप विद इन द टाइम पूरा कर पाएंगे, या दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि जितना टाइम आपको दिया गया था और जितना पेपर आपको आता था आप पूरा पेपर नहीं लिख पाए उस टाइम में। तो यानी यहां पर आपको पता चलेगा कि आपको अपनी स्पीड पर काम करने की जरूरत है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ताकि फाइनल एग्जाम में ये गलती दोबारा ना हो। नेक्स्ट बेटा, एक बार आपने आंसर लिख लिया, फिर आप आंसर्स को चेक करेंगे सजेस्टेड आंसर के साथ जो इंस्टीट्यूट ने दिया होगा। अब बड़े सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर हमारी लैंग्वेज और आईसीएआई की लैंग्वेज मैच नहीं होती है, इसलिए हमें पता ही नहीं चलता कि सर हमारा आंसर गलत है या हमारा आंसर सही है या हमें कितने मार्क्स मिलेंगे। तो बेटा आपको 100% लैंग्वेज तो वैसे भी चेक नहीं करनी है, वो तो आपका चेकर भी एक एक वर्ड चेक नहीं करने वाला है, है ना। आपको ये चेक करना होता है चेकिंग करते हुए कि जो इंस्टीट्यूट ने पॉइंट्स मेंशन करे हैं अपने आंसर में क्या मैंने वो सारे पॉइंट्स आंसर करे हैं कि नहीं, वो मेंशन करे हैं कि नहीं, भले ही मैंने आईसीआई के कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए ओन लैंग्वेज में क्यों ना लिखे हों। सेकंड चीज आपको देखनी है कि जो कंक्लूजन आपने दिया है क्या वो कंक्लूजन सही है या नहीं। अब वहां तो बोला गया है सजेस्टेड में यस हो सकता है और आपने लिखा हुआ है नो नहीं हो सकता, मतलब गलत है, सिंपल है ना। Okay sir, now checking answers with suggested answer के बाद आप खुद को मार्किंग दे ना दे उससे इतना फर्क नहीं पड़ता है। मेन आता है आपको आइडेंटिफाई करने हैं अपने वीक एरियाज। एक तो आपको राइटिंग का पता चल सकता है कि आपकी राइटिंग स्लो है इसलिए आप एग्जाम में नहीं लिख सकते, लिख पा रहे हैं। सेकंड आपको पता चल सकता है कि आप जो है प्रोविजन में सही प्रोविजन तो लगा रहे हो लेकिन जो प्रोविजन लगाया है उसे पूरा नहीं लिख रहे हो जितना आईसीआई ने लिखा हुआ है, तो यानी आपको वहां पर लर्निंग की जरूरत है। और तीसरा पॉइंट मेरे बच्चा ये हो सकता है कि आपने प्रोविजन ही गलत लिखा हुआ है। तो जहां पर आपने प्रोविजन गलत लिखा हुआ है यानी आपकी कंसेप्ट में दिक्कत है, आपने क्यों एक अलग कॉन्सेप्ट लगा दिया। हाउएवर कई बार ऐसा हो सकता है कि एक क्वेश्चन में मल्टीपल कॉन्सेप्ट लग जाएं, बट अदरवाइज नॉर्मली आपको पता होता है कि भाई इस क्वेश्चन में ये मैंने लिख दिया बट आईसीआई ने ये वाला कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, तो नेक्स्ट टाइम से मुझे यही वाला कॉन्सेप्ट मेंशन करना है। और यहां पर बेटा वीक एरियाज पर आपको करना पड़ेगा वर्क। या तो आप प्रैक्टिस पे वर्क करोगे या कॉन्सेप्ट पे या लर्निंग पे, वो आपको आपके टेस्ट देने के बाद पता चलेगा। फिर आप वर्क करेंगे कुछ दिन, कुछ दिन वर्क करने के बाद आप एक और Mock Test दे, देंगे, दे के देखेंगे कि कितना एक्चुअली में इंप्रूवमेंट हुआ है। होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहेगा उन बच्चों के लिए जो जेन्युइनली एक अच्छा मार्क स्कोर करना चाहते हैं इस बार ca foundation के एग्जाम्स में।